नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YOUTUBE CHANNEL Bharatyojna पे। आज हम बात करने वाले हैं Aiims new vacancy 2023 के बारे में। तो आप यहाँ कब से कब तक अप्लाई कर पाइएगा, टोटल vacancy यहाँ कितना रखा गया है, qualification क्या क्या मांगा गया है, वो सब मैं एक एक करके आपको यहाँ पे बताऊँगा। यह है इसका notification All India Institute of Medical Science AIIMS की तरफ से यहाँ निकाला गया है। यहाँ पे ग्रुप बी और सी पोस्ट के लिए निकाला गया है। और ये जो फॉर्म है इसका last date जो है यहाँ पे देखिए पब्लिश हो चुका है नोटिस तेरह नौ को। तो जब से ये पब्लिश हुआ है उस दिन से तीस दिन के अंदर आपको इस फॉर्म को भरना है। डिटेल ऑफ वैकेंसीज और नेम ऑफ पोस्ट यहाँ बताया गया है। असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो ग्रुप बी के लिए है लेवल सेवन का पेमेंट मिलेगा। टोटल एक वैकेंसीज रखा गया है जो कि जनरल के लिए है और यहाँ कैटेगरी वाइज में बांट दिया गया है। असिस्टेंट स्टोर ऑफिसर्स के लिए लेवल सेवन का पेमेंट मिलेगा, एक वैकेंसीज है। dietician के लिए आपका लेवल सेवन का पेमेंट चार वैकेंसीज। एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए आपका लेवल सिक्स का पेमेंट पंद्रह वैकेंसीज है। हिंदी ऑफिसर्स के लिए लेवल सेवन का पेमेंट एक वैकेंसीज है। तो वो आप एक एक करके यहाँ से चेक कर सकते हैं। टोटल यहाँ पे बाईस पोस्ट रखा गया है जिसके लिए आप यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ जो टेक्नीशियन लेबोरेटरी के लिए यहाँ पे लेवल सिक्स का पेमेंट मिलेगा ट्वेंटी और ट्वेल्व यहाँ जो है उसके लिए यहाँ पे नीचे बताया गया है। ट्वेंटी पोस्ट जो है technician laboratory cadre for anaesthesia operation theatre ICU के लिए रखा गया है और ट्वेल्व पोस्ट जो है आपका लेबोरेटरी के लिए रखा गया है। एलिजिबिलिटी कंडीशन में आपका post age assistant administrative officers के लिए अप्लाई करते हैं तो twenty one to thirty years के age वाले लोग यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे degree मांगा गया है। अगर आप 10th, 12th, graduation, degree या फिर मास्टर degree पीजी किए हुए हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। असिस्टेंट स्टोर्स ऑफिसर के लिए eighteen to thirty five years के लोग यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। degree यहाँ पे मांगा गया है। post graduate degree या फिर diploma in material management from a recognised university से किया हुआ होना चाहिए। dietician के लिए twenty one to thirty five years के लोग अप्लाई कर पाएंगे। एमएससी मांगा गया है home science food and nutrition. फिर यहाँ पे आपको age में छूट भी मिलेगा। अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको यहाँ पे पाँच साल का छूट मिलेगा। ओबीसी से हैं तो तीन साल का छूट मिलेगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो दस साल का छूट मिलेगा। और अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हैं तो पाँच साल का छूट मिलेगा। एप्लीकेशन फ़ी जो है आप जब फॉर्म भरेंगे तो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट वाले लोगों को हज़ार रुपया लगेगा और SC S T E W S candidate women candidate है तो उन लोगों को पाँच सौ रुपया लगेगा। और जो पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ हैं उन लोगों के लिए फ़ी नहीं लगेगा। आपका जो यहाँ सिलेक्शन होगा उसके लिए आपका यहाँ एग्ज़ाम लिया जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, फिर आपका skill test, computer proficiency test होगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल का टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद ही आपका फाइनल सिलेक्शन होगा।